त्योहारों के लिए भारतीय रेलवे ने विशेष इंतजाम किए हैं। Chhath Puja को देखते हुए नई दिल्ली रेलवे स्टेशन में यात्रियों के लिए खास इंतजाम किए गए हैं। तैयारियों का जायजा लेने के लिए केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुँचे। उस दौरान केंद्रीय रेल मंत्री ने कहा कि यात्रियों की सुविधा के लिए सभी इंतजाम किए गए हैं।
पूरा दिल्ली एरिया हो, चाहे मुंबई एरिया हो, चाहे बेंगलुरु एरिया हो, हैदराबाद एरिया हो, चेन्नई एरिया हो, सूरत एरिया हो, अच्छी एलेबरेट व्यवस्था की गई है। सूरत में तो एक एक दिन में तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार पैसेंजर्स को भी ट्रैवल करने की व्यवस्था की गई है। तो सात हज़ार चार सौ पैंतीस और इसके अलावा भी अगर ज़रूरत पड़ी तो 150 और अधिक स्पेशल चलाने की व्यवस्था है। 51 lakh people have travelled by the special trains, यानी एक सब्सटैंशियल नंबर में लोगों को ये सुविधा मिली है।
त्योहारों के सीजन में रेलवे ने यात्रियों की सुविधा के लिए कई इंतजाम किए हैं। आइए आपको दिखाते हैं कि त्योहारों पर रेलवे के जो खास इंतजाम हैं वो किस तरह के हैं, क्योंकि कई विशेष ट्रेनों को शुरुआत किया गया है। करीब सात हजार दो सौ छियानवे विशेष रेलगाड़ियां चलाई जा रही हैं कि यात्रियों को किसी भी तरह की असुविधा ना हो आवाजाही में। पिछले साल ये संख्या 4500 की थी विशेष गाड़ियां जो थी, लेकिन इस साल इस संख्या को दोगुना कर दिया गया है। इकतीस अक्टूबर को 150 से अधिक विशेष गाड़ियां चली हैं। तो हम जानते हैं इकतीस अक्टूबर दिवाली का दिन था। 1 नवंबर यानी कि आज एक सौ अट्ठावन विशेष ट्रेनें जारी हैं, चल रही हैं। और कल के लिए यानी कि अब से कुछ दिन के बाद छठ का पर्व है, तो 2 नवंबर को एक सौ चौंसठ विशेष रेलगाड़ियां देश भर में चलेंगी यात्रियों की सुविधाओं के को ध्यान में रखते हुए। तो त्योहारों पर जो विशेष इंतजाम किए गए हैं, 2 नवंबर को लेकर जो खास विशेष इंतजाम है उसमें देखिए उत्तर प्रदेश से करीब संचालित होने वाली या गुजरने वाली ट्रेन की संख्या है 32। इस तरह से अलग-अलग राज्यों से आवाजाही एक तरह से सुविधाजनक हो, उसको लेकर कई ये व्यवस्थाएं की गई हैं। दिल्ली से जो चलने वाली और गुजरने वाली रेलगाड़ियां हैं उनकी संख्या 23 है। तो दिल्ली से लेकर उत्तर प्रदेश हो, गुजरात हो या फिर उत्तराखंड हो, किसी भी एक तरह से राज्य में जाने के लिए परेशानियां ना हो यात्रियों को, उसका ध्यान रखा गया है। हरियाणा से चलने वाली और गुजरने वाली रेलगाड़ियां 10 हैं। तो इन तमाम राज्यों से लोग अपने घरों को अगर जाना चाहते हैं, बिहार, उत्तर प्रदेश, दक्षिण में जहां पे भी जाना चाहते हैं, वहां किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। पंजाब से संचालित होने वाली और गुजरने वाली रेलगाड़ियां ऐसी 5 हैं। ये विशेष ट्रेनें हैं जिनका इंतजाम 2 तारीख के लिए किया गया है। वहीं उत्तराखंड से गुजरात जाने वाली एक विशेष ट्रेन है। तो ये वो इंतजाम किए गए हैं।
रेलवे की तरफ से कि यात्रियों को सुविधा हो, यात्रियों को दिक्कत ना हो आने जाने में। हम जानते हैं इस मौसम, इस त्योहार के सीजन में लोग अपने घरों को जाना चाहते हैं। साथ ही साथ प्लेटफॉर्म्स पे भी कई ऐसे इंतजाम किए गए हैं कि यात्रियों में भगदड़ या किसी तरह की अफरा तफरी को रोका जा सके, थामा जा सके। तो उसके वो इंतजाम दिल्ली के रेलवे स्टेशन से लेकर तमाम राज्यों के रेलवे स्टेशन पर दिखाई दे रहे हैं।